हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। मैं हूँ वंदना तिवारी, स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल bandana ke viyanjan में। तो आज हमने बनाई है बहुत ही स्वादिष्ट matar ki chaat, बिल्कुल मार्केट में मिलने वाली जो आलू की टिक्की वाली चाट मिलती है वही चाट बना के तैयार की है, वो भी बिना आलू की टिक्की बनाए हुए बहुत ही कम समय में बहुत ही आसानी से। चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे 400 ग्राम सूखी मटर ली थी, इसे रात भर पानी में भिगोकर रख दिया था। ये सुबह अच्छी तरह भींग चुकी है। गैस पर रखा है कुकर, इसमें अपनी मटर डाली है भींगी हुई और इसमें दो गिलास डाला है पानी। पानी का भी यूज हमने ज़्यादा नहीं किया है, हमें ज़रूरत पड़ेगी तो हम बाद में भी पानी का यूज कर सकते हैं, क्योंकि हम इसी पानी का मटर में यूज करेंगे इसलिए। अब इसमें डाला एक चम्मच नमक, स्वादानुसार नमक डालना है। थोड़ी सी डालनी है हल्दी पाउडर और इसे अच्छी तरह कर देना है मिक्स और इसका ढक्कन लगा देना है। इसमें तीन से चार सीटी आनी है। मैंने इसमें तीन सीटी ली है। तब तक हमारी कुकर में सीटी आ रही है, तब तक हमने इसके लिए चटनी बनाकर तैयार की है हरी वाली। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे हरा धनिया, हरी मिर्ची, तीन से चार लहसुन और इसमें डाल दिया है नींबू। आप इसमें अदरक का टुकड़ा भी डाल सकते हो। और इसमें डाला है थोड़ा सा नमक और इसकी हम बना लेंगे चटनी पीस करके। ये देखिए बिल्कुल थोड़ी सी रह गई धनिया, देखने में ज़्यादा लगते हैं लेकिन जब पीसते हैं थोड़े से रह जाते हैं। अब इसमें डाली है मैंने थोड़ी सी सेब वाली नमकीन। आप इसमें चाहे किसी भी नमकीन का यूज़ कर सकते हो, या मूंगफली हो भुनी हुई उसका भी, या फिर चने का। इससे डालने से थोड़ा इसका जो स्वाद है वो और बढ़ जाता है। ये तैयार है हमारी हरी वाली चटनी। और हमारे कुकर में भी सीटी यहाँ पे तीन सीटी आ चुकी हैं। और ये देखिए मटर भी हमारी अच्छी तरह गल चुकी है, पानी भी हमारा सही है, ज़्यादा पानी नहीं है। अब इसे अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। ये देखिए एकदम परफेक्ट तरीके से उबल चुकी है मटर हमारी। अब इसे अच्छी तरह कर देंगे मिक्स। गैस को मैंने फिर से चालू कर दिया है और इसमें कुछ मसाले ऐड किए हैं। इसमें धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और इसमें डाला है मैगी मसाला आधा चम्मच और इसमें भुना हुआ जीरा पाउडर। हम इसमें तड़का नहीं लगाएंगे, हम इसमें ऊपर से ही मसाले ऐड करेंगे। इसमें डाला है गरम मसाला और इसमें डाला है काला नमक आधा चम्मच। चाट में काले नमक से थोड़ा स्वाद और बढ़ जाता है। और इसे अच्छी तरह कर देंगे मिक्स। गैस को हमने चालू कर दिया है। इसमें थोड़ा सा उबाल और आने देंगे, जो मटर है हमारी बिल्कुल पानी में अच्छी तरह मिक्स हो जाए। ये देखिए बस हमने ज़्यादा गाढ़ी नहीं की है क्योंकि मटर हमारी रखने के बाद में ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है तो हम इसमें बाद में पानी का यूज़ कर लेंगे। तो चलिए अब इसकी चाट के लिए टिक्की बनाते हैं। इसके लिए मैं गैस पर रखी है एक कढ़ाई, इसमें डाला है तेल और जो आलू लिए है मैंने मीडियम साइज़ के, जैसे थोड़े से बड़े ही आलू लिए हैं यहाँ पर। आलू को मैंने जैसे हम चिप्स काटते हैं उसी तरीके से थोड़े मोटे काट लिए हैं मैंने, बिल्कुल चिप्स की तरह पतले नहीं किए हैं। जैसे तीन चार चिप्स मिला करके जितना मोटा आलू को हमने चाकू से काट लिया है और इन्हें धुल लिया, अच्छे धुल के उसे कपड़े से मैंने पोंछ लिया था आलूओं को। और इसे तेल गर्म हो चुका है, तेल में हम इसे फ्राई करेंगे आलूओं को। तो यहाँ पे हमें टिक्की की बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसी आलूओं से हम चाट बनाएंगे। बहुत ही स्वादिष्ट बिल्कुल आलू की टिक्की वाला टेस्ट आने वाला है, यकीन मानिए आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब मैंने इसमें पाँच से छः आलू डाल दिए हैं और इसे इसका कलर चेंज होने तक इन्हें फ्राई किया है। गैस की फ्लेम हाई रखी है, हाई फ्लेम पर ही फ्राई किया है। बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाती है, कोई टाइम नहीं लगता इनमें ज़्यादा। तो देखिए इसका कलर भी चेंज हो चुका है सिर्फ चार पाँच मिनट में ही। अब इसे मैंने तेल में से निकाल लिया है। और हमने यहाँ पे दो तरह की चाट बना के तैयार की है, एक बार वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। ये देखिए आलू हमारे अंदर से भी अच्छी तरह पक चुके हैं। इसी तरीके से मैंने बचे हुए आलूओं को भी फ्राई कर लिया था इसी में डाल करके। तो चलिए हम अपनी चाट बनाकर तैयार करते हैं। एक प्लेट रखी है, प्लेट में डाली है मटर पहले से, देखना एकदम मटर पानी में मिक्स हो चुकी है, बिल्कुल बहुत ही स्वादिष्ट लग रही है। और इसके ऊपर रखी है आलू, दो या तीन या चार, आप जितने भी आलू रखना चाहते हो उस हिसाब से आप आलू रख लीजिएगा। ऊपर से थोड़ी सी मटर और डाल ली है। इसमें डाली है ऊपर से बारीक कटी हुई प्याज, बारीक कटा हुआ टमाटर, इसमें डाली है थोड़ी सी मैंने कद्दूकस मूली मूली को कद्दूकस कर लिया था वो डाला है। और इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, देखते ही मुंह में पानी आ रहा है। और इसमें डाली है हरी चटनी। चाट का नाम सुनते ही सबके मुंह में पानी आ जाता है, तो एक बार ज़रूर बना कर देखिए, बहुत ही आसानी से बन जाती है। इसमें डालिए थोड़ी सी लाल चटनी, बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इसमें आप ऊपर से थोड़ी सी नमकीन भी डाल सकते हो और भी इसमें जो कुछ ऐड करना चाहते हो वो ऐड कर सकते हो, चाट मसाला, गरम मसाला। तो एक चाट तैयार है हमारे। यहाँ पे बनाई मैंने दूसरी चाट। ये यहाँ पे मैंने लिए थे पापड़, ये वैसे मेरे पास खाकरा रखे थे, गुजराती के फेमस खाकरा, जो आंटी है मेरी वो सोमनाथ द्वारका गई थी, वहाँ से लेकर आई थी, तो उनने दिए थे। बच्चे ऐसे खा नहीं रहे थे, मैंने सोचा इसकी चाट बनाकर खिला दूँ, तो बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार हुई थी। आपके पास नहीं है तो आप इसके आलू के मैदा के बेसन के जो भी पापड़ आप बना बना सकती हो तो बना के मैदा के भी बन सकते हैं और बेसन के भी पापड़ बना के उसकी चाट बनाकर रख, खाना बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। बेसन के पापड़ मैंने बनाए थे मेरे चैनल पर भी उसकी वीडियो है, आप जाकर देख सकते हो। तो इस खाकरे के ऊपर हमने रखी थी मटर और इसी तरीके से हमने इस पर प्याज, टमाटर और जो भी चटनी मसाले ऐड करना चाहते हो आप, स्वादानुसार मसाले सब ऐड करके इसकी भी चाट बना सकते हो। बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो सिर्फ मुंह में पानी लाकर मत रह जाना, एक बार ज़रूर ट्राई करना और बनाकर देखना, बच्चों को खिलाना। ऊपर से उन्होंने इसमें आलू जो अपने फ्राई किए थे वही काट के आलू भी डाल दिए थे। ये तैयार है हमारी khakara chaat। ऊपर से डाला है दही। तो चलिए फटाफट से बनाकर देखिए, बच्चों को खिलाइए, आप भी खाइए। स्वादिष्ट khakara chaat, आलू की चाट तैयार है। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए।